दोस्तों, हम सभी चाहते हैं कि भाई जिस स्टॉक को हमने बाय करा वो तेज़ी से ऊपर जाएगा तभी पैसा बनेगा, और जिस स्टॉक को हमने शॉर्ट करा वो तेज़ी से नीचे जाए तो पैसा बनेगा। तो आज की वीडियो में एक ऐसी ट्रिक आपके साथ शेयर कर रहा हूँ जो MACD की ट्रिक है और फास्ट trading ट्रिक है। फास्ट trading ट्रिक का मतलब यही है कि हम MACD के ऊपर एक ऐसा सिग्नल पिक करने की कोशिश करेंगे जिसमें अगर स्टॉक उस आ, सिग्नल में रहता है कुछ देर तक तो वो जल्दी जल्दी ऊपर बढ़ता हुआ आपको दिखाई देगा और जल्दी से वो नीचे गिरता हुआ दिखाई देगा अगर आप शॉर्ट का ट्रेड लेते हैं। यकीन मानिए कि अगर आप इस ट्रिक को देखते हैं तो एक डेढ़ महीने के अंदर ही स्टॉक तीस परसेंट, चालीस परसेंट, पचास परसेंट, कुछ स्टॉक तो डबल भी हो जाते हैं। तो अगर आपको देखना है कि ये काम कैसे होता है तो आज की वीडियो में दोस्तों डिस्कस करेंगे। और वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी चीज़, काफ़ी लोग इरिटेट हो जाते हैं कि हम वीडियो के हमारे चैनल के ऊपर नई नई वीडियोस आती है, नए नए ट्रिक्स हम डेली बेसिस पे दे देते हैं, कुछ स्ट्रेटजीज हम बता देते हैं, तो क्या इतनी स्ट्रेटजीज हम फॉलो करें? बिल्कुल नहीं। जो चीज़ अच्छी लगती है वही फॉलो करें। एक चीज़ फॉलो करने से पैसा बनेगा, सभी चीज़ फॉलो करने से पैसा नहीं बनेगा। तो जो चीज़ समझ में आए, जिसके ऊपर पकड़ हो, जिसके ऊपर रेलेवेंस तरीके से trading हो, तो उसी चीज़ के ऊपर दोस्तों आप फोकस करिए। सभी चीज़ फोकस करके पैसा नहीं बनने वाला। तो जो लोग इस वीडियो को देखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं रियलिटी में और लाइफ में अप्लाई करना चाहते हैं, तो एक ही चीज़ को फॉलो करें। बहुत सारी चीज़ों को फॉलो करने से दोस्तों पैसा नहीं बनता। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं कि MACD की ये जो फास्ट trading ट्रिक है ये कैसे काम करती है। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Trading Chanakya के यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम है anmol mittal। तो पीछे दोस्तों देखिए, बात करेंगे हिस्टोग्राम ट्रिक की। बेसिकली दोस्तों हम यहाँ पर एक हिस्टोग्राम देखेंगे। आ, पहले तो मैं आपको थोड़ा सा बेसिक समझा देता हूँ, उसके ऊपर मैं चार्ट के ऊपर जा करके स्टॉक का चार्ट लगा करके फिर MACD लगा करके आपको क्लियरली समझाऊंगा। देखिए हिस्टोग्राम होता क्या है। हिस्टोग्राम बहुत छोटी सी चीज़ है, जरा इसको समझने की कोशिश करते हैं MACD के अंदर। तो MACD में देखिए आपको कुछ दो लाइनें दिखाई दे रही होती है, कुछ इस तरीके से दो लाइनें यहाँ चल रही होती है, ठीक है ना, पता होगा आपको, कुछ ऐसी लाइन चल रही होती है, अभी चार्ट पे भी देखेंगे। तो इन दो लाइनों के बीच में जो गैप्स होते हैं ना, जैसे कि देखिए ये गैप है, ठीक है, फिर देखिए एक वाइड गैप है, फिर देखिए और वाइड गैप है, और बड़ा गैप है, फिर ये देखिए ये जो दोस्तों गैप होते हैं ना, इसी को दोस्तों हिस्टोग्राम बताता है कि कितना बड़ा गैप मार्केट के अंदर बना हुआ है। तो जैसे कि आप नीचे की तरफ देखेंगे, ये कुछ हिस्टोग्राम का मैंने एक एग्जाम्पल लिया हुआ है, ऐसे ही है। तो जैसे कि देखिए कभी हिस्टोग्राम बड़ा है तो इन दोनों कैंडल स्टिक, इन दोनों मूविंग एवरेज के बीच में ज़्यादा गैप होगा। अब यहाँ पर देखिए और बड़े हिस्टोग्राम है तो और बड़ा गैप आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो इस तरीके से दोस्तों हम हिस्टोग्राम देखते हैं। अब हिस्टोग्राम देखने का मेन पर्पस क्या है, मार्केट के अंदर तेजी दोस्तों तभी आएगी जब हिस्टोग्राम बढ़ते हुए आपको दिखाई देंगे, वाइड होते हुए दिखाई देंगे। तो जैसे जैसे हिस्टोग्राम वाइड होंगे उतनी ही मार्केट के अंदर तेजी आपको दिखाई देगी। तो अगर हम यहाँ बात करें तो यहाँ देखिए हिस्टोग्राम सबसे छोटा था, मान लेते हैं यहाँ पर मार्केट रिवर्स हो रहा है, यहाँ से मार्केट अगर रिवर्सल दे रहा है तो पहले हिस्टोग्राम छोटा बनेगा, फिर बड़ा बनेगा, फिर और बड़ा, फिर और बड़ा, फिर और बड़ा। तो मैं ये कह सकता हूँ कि यहाँ से लेकर यहाँ तक मार्केट के अंदर बहुत एक्सट्रीम तेज़ी रही होगी। मार्केट के अंदर जो रुकावट आई होगी वो कहाँ आई होगी? इन दो हिस्टोग्राम पर, क्योंकि ये दोनों हिस्टोग्राम इस हिस्टोग्राम से नीचे चले गए, तो यहाँ पर मार्केट थोड़ा सा हॉल्ट किया होगा। फिर अगेन देखिए हिस्टोग्राम बड़ा बनने शुरू हो गए, फिर मार्केट के अंदर और तेजी आपको बनती हुई दिखाई देगी। तो इस तरीके से दोस्तों हिस्टोग्राम MACD के अंदर काम करते हैं। जब मैं प्रैक्टिकली आपको दिखाऊंगा तो आपको और क्लियरली समझ में आएगा। तो हिस्टोग्राम का आपको समझ में आएगा कि हिस्टोग्राम क्या है। अब देखिए एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है इस स्ट्रेटेजी के अंदर। यहाँ दोस्तों हम बात कर रहे हैं problem with small time frame. जी हाँ, MACD तो देखिए हमने बहुत बार यूज़ करा है, हमने तो पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे भी यूज़ करा है, पंद्रह मिनट में भी करा है, हमने तो आवरली भी कर लिया, डेली भी कर लिया। हमें तो आज तक कोई ऐसा कमाल वाली बात लगी नहीं, हमें तो समझ ही नहीं आया कि कैसे ये पैसा बना कर देगा कैसे नहीं देगा। काफ़ी हमारे व्यूअर्स इरिटेट होते हैं कि भाई indicator वगैरह पैसा नहीं बना कर देते। यकीन मानिए indicator अपना काम बहुत बखूबी करते हैं, हर indicator कैपेबल है पैसा बना के देने में, लेकिन सिर्फ indicator कैपेबल नहीं है। हर indicator कैपेबल है लेकिन सिर्फ नहीं है, सिर्फ indicator से पैसा नहीं बनेगा। Psychology, money management, risk and reward ratio, ये सभी चीज़ें आपको ठीक करनी पड़ेगी। मार्केट में बहुत सारे ऐसे ट्रेडर है indicator, price action, technical analysis का यूज़ करके मार्केट में अच्छा पैसा बनाते हैं, लेकिन सिंपल चीज़ों से पैसा बनता है, कॉम्प्लिकेटेड चीज़ों से नहीं बनता है। चलिए अब हम बात कर रहे हैं कि problem with small time frame. भाई छोटे टाइम फ्रेम के साथ क्या प्रॉब्लम है? भाई हमने MACD लगाया या और कोई indicator लगाया तो प्रॉब्लम क्या है? जैसे कि दोस्तों मैंने लास्ट वाली वीडियो के अंदर भी आपके साथ डिस्कशन करा था कि किस तरीके से बड़े टाइम फ्रेम के साथ छोटा सा indicator लेकर के, सुपर ट्रेंड लेकर के बढ़िया मतलब मल्टी बैगर आप रिटर्न्स ले सकते हैं, ऐसे सिग्नल्स मिलते हैं। लेकिन छोटे टाइम फ्रेम में प्रॉब्लम क्या होती है, मार्केट होता है दोस्तों वॉलेटाइल, मतलब मार्केट में चार पाँच दस परसेंट की मूवमेंट पे मतलब आ जाती है। कोई ट्रेंड हो कोई ट्रेंड ना हो, मार्केट को ऊपर जाना हो, स्टॉक को ऊपर जाना हो या नहीं जाना हो, कुछ भी करना हो, छोटी मोटी फ्लक्चुएशंस मार्केट में बेमतलब हो जाती है। तो इसी वजह से क्या होता है कि अगर कोई MACD आपको बुलिश सिग्नल दे रहा है छोटे टाइम फ्रेम में, वो कह रहा है जी मार्केट यहाँ से ऊपर जा सकता है, तो मार्केट में वॉलेटिलिटी इतनी होती है तो वो मार्केट ऊपर जाता तो है, MACD ने सिग्नल दिया, लेकिन जब वो एग्जिट का सिग्नल देता है ना MACD कि भाई यहाँ से एग्जिट कर लो, तो एग्जिट करते करते वापस मार्केट वहीं पर आ जाती है जहां से आपने एंट्री ली थी। तो क्या हुआ, बीच का पार्ट आपको मिला ही नहीं, बीच का जो प्रॉफिट है वो आपको मिला ही नहीं। अमूमन ऐसा ही आपको देखने को मिलता है।
तो क्या है वो पूरा वो एग्जिट करते करते वो पूरा प्रॉफिट खा जाता है। तो अब समझ ही नहीं आता कि किस तरीके से हैंडल करे। तो ये जो प्रॉब्लम आती है दोस्तों, ये आती है छोटे टाइम फ्रेम में, हालांकि इसको मैनेज किया जा सकता है, कभी बात करेंगे किसी वीडियो के अंदर, लेकिन हम ये बात करने वाले क्या हमें कोई ऐसा टाइम फ्रेम मिले जिसमें बड़ा प्रॉफिट आए, मतलब मार्केट भागे, बहुत वाइड भागे, और फिर मार्केट अगर रिवर्स भी कर रही है तो ऊपर के लेवल की तरफ ही कहीं ना कहीं हमें एग्जिट मिल जाए, और बीच का दोस्तों हम 40 टू 60% भी अगर ग्रैब कर पाए प्रॉफिट तो मोर देन इनफ है। तो ये दोस्तों करने की कोशिश करेंगे, और ये होगा दोस्तों बड़े टाइम फ्रेम पे। अभी एग्जाम्पल दिखाऊंगा, कुछ ऐसे stocks आपके साथ शेयर करूंगा जो कुछ हफ्तों के अंदर 50% का रिटर्न दे रहे हैं, कुछ डबल हो गए, कुछ दो गुना भी हो गए, सिर्फ कुछ हफ्तों के अंदर, महीनों की बात नहीं कर रहे, कुछ हफ्ते कुछ वीक्स के अंदर ही काम होगा। तो चलिए चार्ट पे चले, एक बार देखते हैं कि ये कैसे काम करेगा, क्लियरली आपको समझ में आएगा। ये दोस्तों चार्ट है पेटीएम का। अभी और सारे एग्जाम्पल लेंगे, ऐसा कोई इंटेंशन नहीं है कि मैं ज़बरदस्ती पेटीएम का चार्ट लूँ, और ऐसा कोई ग्रोथ भी पेटीएम के चार्ट के ऊपर नहीं दिख रहा है। ये जब से इसका आईपीओ आया था, ये दो हज़ार रुपये के आसपास स्टॉक हुआ करता था, उसके बाद देखिए गिरा है। और इस गिरावट के अंदर मैं कोई शॉर्ट सिग्नल नहीं दिखा रहा आपको, मैं आपको ये बुलिश वाले सिग्नल दिखा रहा हूँ। तो यकीन मानिए कोई मैनिपुलेटेड वीडियो नहीं है कि स्पेसिफिक कोई चार्ट ला करके दिखा दिया और उसके ऊपर आपको बता दिया कि देखो चीज़ें ऐसे काम कर रही है और बहुत बढ़िया काम कर रही है। तो ऐसा काम हम करते नहीं है। पूरी कोशिश करते हैं कि आप कोई भी वीडियो हमारे चैनल के ऊपर देखें तो वो आपको एक वैल्यू ऐड करे और आपको सीख करके जाए। चलिए अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, मैंने टाइम फ्रेम टाइम फ्रेम लिया है वन वीक का। वन वीक का टाइम फ्रेम लेने का मेन एडवांटेज क्या है, अब ये थोड़ी देर में आपको पता लग जाएगा। अब मैं यहाँ पर दोस्तों indicator ले रहा हूँ MACD। MACD indicator बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट indicator है, कोई पैसे आपको इसके लिए नहीं देने पड़ते। इन्वेस्टिंग डॉट कॉम पे चले जाओ, ट्रेडिंग व्यू पे चले जाओ, फ्री में आप जाकर के चार्ट लगा करके MACD देख सकते हो। जो भी ब्रोकर आप यूज़ करते हो अपनी trading के लिए या इन्वेस्टमेंट के लिए, सभी जो प्रोवाइड कराते हैं अपना चार्टिंग प्लेटफॉर्म जो प्रोवाइड कराते हैं, MACD एक कॉमन indicator है, अमूमन मिल जाता है। तो बहुत ही रेयर होगा कि किसी के चार्टिंग प्लेटफॉर्म पे ये ना हो। चलिए MACD की बात करते हैं। अब यहाँ दोस्तों जो सिग्नल पिक करने की हम कोशिश कर रहे हैं वो किस तरीके से कर रहे हैं, इसको समझने की देखिए कोशिश करिएगा। बहुत सिंपल सी चीज़ है, बहुत सिंपल सी ट्रिक है। अगर आप इसको समझेंगे तो डेफिनेटली आपको उसका बेनिफिट मिलेगा। यहाँ दोस्तों हम भूल जाते हैं कि MACD की दोनों लाइनें क्या कर रही हैं, हमें कोई मतलब ही नहीं है। हम सिर्फ इसके हिस्टोग्राम पे ध्यान दे रहे हैं कि हिस्टोग्राम पे हम थोड़ा सा फोकस करेंगे। अब हिस्टोग्राम पे जब आप फोकस करोगे तो आपको चीज़ें बहुत बेहतर होती हुई दिखाई देगी, ज़रा आप ध्यान दीजिए। तो मेरा फोकस किन हिस्टोग्राम पर है, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि अगर आप लॉन्ग का ट्रेड ले रहे हैं तो आपको ऐसे हिस्टोग्राम चाहिए जो ऊपर जाते हुए आपको दिखाई दे रहे हो।
और अगर आप शॉर्ट का ट्रेड ले रहे हैं तो ऐसे हिस्टोग्राम चाहिए जो नीचे जाते हुए दिखाई दे रहे हो। ये कलर से भी आपको इंडिकेट कर रहा है कि ये जो कलर है, ये कलर देख लीजिए, उस कलर से भी आपको पता लग जाएगा कि हिस्टोग्राम ऊपर जा रहा है या नीचे जा रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए पेटीएम के अंदर क्या हुआ, हमें सिर्फ एक सिग्नल पिक करना है मार्केट के अंदर वन वीक के टाइम फ्रेम के अंदर, जब हिस्टोग्राम ऊपर की तरफ बनने शुरू हो जाते हैं। तो यहाँ से यहाँ तक देखिए मार्केट के अंदर एक ट्रेंड बना हुआ था डाउन का, लेकिन सडनली देखिए हिस्टोग्राम यहाँ बनने शुरू हो गए। जब हिस्टोग्राम यहाँ बनने शुरू हो गए तो देखिए इस कैंडल पे इसने पहला सिग्नल दिया कि जी यहाँ से ये पॉजिटिव हो सकता है। तो उस समय जो स्टॉक ट्रेड कर रहा था वो कर रहा था पाँच सौ पचास रुपये के आसपास, ठीक है। फिर देखिए दो कैंडल्स बनी, दो कैंडल के बाद फिर हिस्टोग्राम देखिए वीक हो गए। वापस अगर हिस्टोग्राम वीक हो गए तो इस समय स्टॉक ट्रेड कर रहा था 510 के आसपास। तो मान लेते हैं कि चालीस रुपए का आपको क्या हो गया, नुकसान हो गया। कोई बात नहीं, दस परसेंट ही तो है, नौ परसेंट है, नुकसान हो गया। उसके बाद देखिए फिर वापस हिस्टोग्राम ने इस पे सिग्नल दिया कि जी यहाँ से मैं पॉजिटिव हो रहा हूँ। यहाँ देखिए वापस सिग्नल दिया कि मैं पॉजिटिव हो रहा हूँ। इस समय हिस्टोग्राम किस लेवल पे चल रहा था, मतलब प्राइस किस लेवल पे था, माफी चाहूंगा, तो पाँच सौ तीस रुपये पे प्राइस था। और इसने आ, सिग्नल कब दिया कि जी मैं वीक हो रहा हूँ, इस कैंडल पे सिग्नल दिया कि मैं वीक हो रहा हूँ। और इस समय स्टॉक चल रहा था छः सौ रुपये का, तो सेवेंटी रुपीज़ की आपको गेन मिला, पंद्रह परसेंट का आपको गेन मिला इस पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर। कितने दिनों के अंदर, कितने दिनों में आप देखिए, एक दो तीन चार पाँच छः, छः हफ्ते, डेढ़ महीने, डेढ़ महीने में पंद्रह सौ रुपये का पंद्रह परसेंट का अगर आप देख रहे हैं तो गेन हमें देखने को मिला। तो डेढ़ महीने में दोस्तों पंद्रह परसेंट का गेन हमें देखने को मिला, बहुत ज़्यादा तो नहीं है, लेकिन कई बार आपको ऐसे सिग्नल्स मिलेंगे जैसे कि देखिए यहाँ मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए ये वाला हिस्टोग्राम देखिए, बहुत बार आपको मिलेंगे मार्केट के अंदर जैकपॉट्स, सिर्फ आपकी होल्ड करने की पावर होनी चाहिए। यहाँ पर देखिए एक हिस्टोग्राम बना और इसने बोला जी यहाँ से मैं रिवर्स कर सकता हूँ, और इस समय स्टॉक ट्रेड कर रहा था साढ़े तीन सौ रुपये का, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जाकर के वीक हुआ था लगभग यहाँ पर, कहाँ पर ये पाँच सौ रुपये पे, कितना परसेंट भाग गया, पचास परसेंट स्टॉक भाग गया। कितना टाइम लगा, हफ्ते की नहीं है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, लगभग तीन महीने, थ्री मंथ्स के अंदर आपको ये स्टॉक पचास परसेंट का रिटर्न दे देता है। अब जो पचास परसेंट का रिटर्न है, पीछे अगर आपके चार पांच स्टॉप लॉस लग भी गए थे तो फर्क नहीं पड़ता, इसने इतना प्रॉफिट दिया, इसने डेढ़ सौ रुपए का प्रॉफिट दिया, फिफ्टी परसेंट का प्रॉफिट दिया। ये दोस्तों पावर होती है हिस्टोग्राम की, इसको कहते हैं फास्ट trading. यानी ये जो एरिया है, इस एरिया में जो लाइन है macd की वो वाइड हो रही है, वो खुल रही है। जब ये लाइनें खुल रही होती है तो मार्केट ट्रेंडिंग में होता है। कोई भी आपको इस लेवल पे एकदम नहीं बोल सकता कि मार्केट रिवर्स करने वाला या रिवर्स हो सकता है, लेकिन macd ने आपको बताया कि मार्केट यहाँ से रिवर्स हो सकता है।
बेशक मार्केट के अंदर ये वापस रेड सिग्नल दे दे या वापस आपको कह दे जी वीक हो रहा है, वो अलग बात है। लेकिन अगर एक बार ये रिवर्स का आपको मेजर पॉइंट पता लग जाता है और आपको कोई तुक्का बैठ जाता है और मार्केट वहां से भागता हुआ चले जाए तो बढ़िया पैसा बनते हुए आपको दिखाई देगा। तो ये थी दोस्तों पेटीएम की बात। पेटीएम का कोई स्टॉक ट्रेंडिंग में नहीं है। मैंने जानबूझ के एक ऐसा स्टॉक आपके सामने प्रेजेंट करा है जो बहुत वीक था, थोड़ा सा स्टेबल होने की इसने कोशिश करी है हाल फिलहाल में, लेकिन बहुत अच्छा स्टॉक नहीं है। अभी तो हमने बहुत अच्छे अच्छे चार्ट्स देखे ही नहीं है। तो एक काम करते हैं, एक अच्छा सा चार्ट लगा लेते हैं जिसको आप खुद देख करके बता सकते हैं कि हाँ जी बुलिश जोन में स्टॉक है। चलिए एक, एक चार्ट लगाते हैं और देखते हैं। तो चार्ट लगाते हैं दोस्तों स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, थोड़ा सा हैवी वेट स्टॉक लेते हैं और बहुत लोग इसके ऊपर ट्रेड करते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पे। देखते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया कैसा परफॉर्मेंस देता है जब हम MACD की फास्ट trading ट्रिक का यूज करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, देखिए इतनी सिंपल ट्रिक है, कई बार व्यूअर्स को विश्वास नहीं होता कि यार सिंपल चीज़ें ऐसे काम करती हैं क्या, आ, अगर ऐसे पैसा बनता तो सभी बना लेते हैं। लेकिन मुझे एक बात बताइए, कितने यहाँ पर ट्रेडर एंड इन्वेस्टर है जो वन वीक का टाइम फ्रेम यूज़ करते हैं? बहुत कम परसेंटेज है, करते ही नहीं है, इतना पेशेंस ही नहीं है। हमें तो क्या है कि आज ही खरीदना है, आज ही बेचना है, आज ही आज ही पैसा कमाना है। ऐसा अगर करोगे तो मार्केट पैसा देने में बहुत प्रॉब्लम क्रिएट करेगी आपको। अब देखिए वन वीक में यहाँ देखिए रिसेंटली एक हिस्टोग्राम बना था, यहाँ पर देखिए एसबीआई का, यहाँ देखिए इस कैंडल के ऊपर। अभी देखिए फास्ट trading ट्रिक है, साढ़े छः सौ रुपये क्लोजिंग हुई इस कैंडल की, मान लेते साढ़े छः सौ रुपये पे इसने सिग्नल दिया। अब फास्ट trading ट्रिक है, तब तक ही होल्ड करेंगे जब तक ये बढ़ता जा रहा है। जैसे ही वीक होगा तब वैसे ही हम समझ जाएंगे जी वीक हो गया, अब यहाँ से निकलने की बारी आ गई। अब देखिए कहाँ तक, सात सौ तीस रुपये पे इसने हमें एग्जिट कराया। कितने पर? सात सौ तीस रुपये पे एग्जिट कराया। कितना पैसा इसने बना कर दिया, कितने टाइम के अंदर? डेढ़ महीने में। डेढ़ महीने में कितना? एटी रुपीज, एटी रुपीज यानी पंद्रह परसेंट, यानी एसबीआई जैसे हैवी वेट स्टॉक के अंदर डेढ़ महीने में आपने पंद्रह परसेंट का रिटर्न कमाया और आप एग्जिट हो गए। फिर देखिए वापस हिस्टोग्राम बना, दो ही यहाँ पर देखिए हिस्टोग्राम दिखे, यहाँ पर शायद बाय करा होगा आठ सौ रुपये पे, ठीक है, और इसने एग्जिट करा दिया था आठ सौ बीस रुपये पे। कोई बात नहीं, पाँच ही परसेंट बना, तीन हफ्ते का ये ट्रेड चला, लेकिन कुछ पैसा तो बना। कई बार ये पैसा नहीं बनेगा, कई बार हिस्टोग्राम बनेगा, वापस बहुत नीचे मार्केट आ जाएगी, पाँच दस परसेंट का नुकसान होगा। लेकिन जब आप मार्केट में बड़ा पैसा कमाएंगे ना तो चालीस परसेंट पचास परसेंट कई बार आप देखेंगे स्टॉक डबल हो जाते हैं। अब यहाँ पर देखिए और मैं दिखाता हूँ आपको, सिर्फ बुलिश वाले दिखा रहा हूँ, बेरिश वाले दिखाई नहीं रहा एग्जाम्पल, वो आप अपने घर पे भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ देखिए मार्केट भागा हिस्टोग्राम के बाद, यहाँ देखिए हिस्टोग्राम के बाद मार्केट भागा, बेशक जल्दी एग्जिट हो गया, ज़्यादा पैसा नहीं बना, कहीं पर ब्रेक इवन पे आप निकल गए, लेकिन एक ऐसी प्रोबेबिलिटी थी कि मार्केट यहाँ से भाग सकता था। अगर भाग जाता अच्छा तो बढ़िया प्रॉफिट बनता। तो और देखते हैं, ये वाले देखिए, ये देखिए हिस्टोग्राम बना यहाँ पर, ये देखिए यहाँ बना हिस्टोग्राम, क्लोजिंग क्या थी 520 और एग्जिट कहाँ कराया, चलिए ज़्यादा नहीं 540 के आसपास एग्जिट हो गए, 20 रुपये ही बने, 4% बने, कोई बात नहीं, ट्रेड भी 3-4 हफ्ते ही रहा है। उसके बाद देखिए वापस हिस्टोग्राम बना इस कैंडल के ऊपर, उस समय मार्केट कितने का चल रहा था, ऑलमोस्ट 530 रुपये का चल रहा था, और एग्जिट कहाँ कराया इस कैंडल पर, और मार्केट ने एग्जिट कराया लगभग 550, फिर 20 रुपये बने, 4% बने, कोई बात नहीं, हैवी वेट स्टॉक है एसबीआई। फिर ये देखिए फिर वापस हिस्टोग्राम इस कैंडल पे बना, इस समय मार्केट चल रहा था 560 का, एग्जिट कराया यहाँ पर इस कैंडल पे एग्जिट कराया और उस समय मार्केट था 620 रुपये का। अब यहाँ पर दोस्तों आपको मिले 60 रुपीज़, लगभग 10-12%। तो आप देख रहे हैं ये 3-4 ट्रेड के अंदर आपने 20% एसबीआई में कमा लिया, और ट्रेड आपने होल्ड कितने दिन करे, कुछ हफ्ते, इसमें 4 हफ्ते, आ, इसमें 4 हफ्ते, इसमें 1.5 महीना आपने होल्ड करा, तो इस तरह के रिटर्न हमें मिले। एक हैवी वेट स्टॉक में भी हम इतना रिटर्न कमा पा रहे हैं। अब एक काम करते हैं, थोड़ी सी छोटी कंपनी का देखते हैं, छोटी कंपनी से पता लग जाएगा कि वो कैसा वर्क करता है। तो यहाँ दोस्तों मैंने लिया है स्वराज इंजन का स्टॉक, महिंद्रा ग्रुप की कंपनी है ये, इंजन मैन्युफैक्चरिंग का काम है। यहाँ पर आप देखिए कि क्या होता है, कि किस तरीके से ये भागता है, क्योंकि छोटी कंपनी है, मार्केट कैप कम है, भागेगा तब भी तेज़ी से भागेगा, गिरेगा तब भी तेज़ी से भागेगा, बीटा इस स्टॉक का ज़्यादा है। तो जिस स्टॉक का बीटा ज़्यादा होता है वो क्या किस तरीके से परफॉर्म करते हैं, ज़रा देखिए। MACD देखिए यहाँ पर ग्रीन हुआ था, इस कैंडल पे इसने इंफॉर्मेशन दी थी जी मैं यहाँ से ग्रीन हो रहा हूँ, और इस समय स्टॉक ट्रेड कर रहा था 2500 का, ठीक है। एग्जिट देखिए यहाँ पर कहीं हुआ, इस कैंडल पे कहीं जाकर के एग्जिट हुआ, और ये जो एग्जिट था ये था उनतीस सौ रुपये का, ठीक है। एक महीने का ऑलमोस्ट ये ट्रेड था, और इस एक महीने के ट्रेड के अंदर आप देखेंगे 20% का रिटर्न स्वराज इंजन ने दिया, 20% का एक महीने के अंदर। कि एफ एंड ओ वगैरह में कमा पाते हो 20%, नहीं कमा पाते, और कभी कमा भी लेते हो तो वापस चले भी जाता है पैसा वो। ये वाला दोस्तों सिग्नल देखिए, MACD ने इस सिग्नल पे कहा था जी मैं यहाँ से पॉजिटिव हो गया, ठीक है, और जब तक ये डार्क ग्रीन है तब तक ही होल्ड करेंगे, जैसे ही लाइट ग्रीन हो जाएगा एग्जिट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए स्टॉक चल रहा था 2100 के आसपास, और इसने हमें एग्जिट दिया कहाँ पर, लगभग 2400 के आसपास। 20% का फिर आपने रिटर्न कमाया, और सिर्फ आपने स्टॉक को रखा डेढ़ महीने होल्डिंग पे, 20% का दोस्तों यहाँ पर रिटर्न बनता हुआ हमें दिखाई दिया। चलिए स्वराज इंजन हमने देख लिया, एक काम करते हैं एक बार अडानी के स्टॉक देख लेते हैं, MACD में वो कैसे वर्क करते हैं। देखिए हम सब जानते हैं कि जो अडानी के स्टॉक है ना वो थोड़े से वॉलेटाइल्ड होते हैं, भागते तेजी से भागते, गिरते तेजी से गिरते हैं, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो ये देखिए इस कैंडल पे इसने सिग्नल दिया, जब अट्ठाईस सौ रुपये का था अडानी इंटरप्राइजेस, और इस समय आप देखिए अगर आप इसको यहाँ तक होल्ड करते हैं जहाँ इसने एग्जिट दिया तो तीन हज़ार पर इसने एग्जिट दिया कि जी तीन हज़ार पे एग्जिट कर जाओ, लगभग दस परसेंट, आठ नौ परसेंट का रिटर्न हमें अडानी इंटरप्राइजेस में देखने को मिला। और ये हैवी वेट स्टॉक हो चुका था इस टाइम तक। और देखते पीछे कि अगर MACD ने सिग्नल दिया तो कैसा दिया। अब ये वाला दोस्तों सिग्नल देखिए MACD का, वन वीक का टाइम फ्रेम है, यहाँ सिग्नल दिया इस कैंडल के ऊपर। इस समय स्टॉक ट्रेड कर रहा था उन्नीस सौ रुपये का, और उन्नीस सौ से देखिए इसने एग्जिट कराया यहाँ पर, उस समय स्टॉक कर रहा था ट्रेड बाईस सौ रुपये का। तो अगर आप यहाँ देख रहे हैं तो यहाँ भी पंद्रह बीस परसेंट का रिटर्न हमें कुछ ही डेढ़ महीने के अंदर हमें देखने को मिला, वन वीक का टाइम फ्रेम है। अब ये दोस्तों देखिए जैकपॉट ट्रेड, आप ट्रेड कर रहे हैं, बीच में आपको मिलेंगे जैकपॉट ट्रेड, ऐसे ट्रेड मिलेंगे जिसमें बड़ा पैसा बनेगा। अब इस ट्रेड में आप देखिए MACD ने यहाँ का सिग्नल दिया, उस समय स्टॉक ट्रेड कर रहा था बाईस सौ रुपये का और एग्जिट कराया यहाँ पर, और उस समय स्टॉक ट्रेड कर रहा था पैंतीस सौ का। कितना परसेंट का रिटर्न आप देख रहे हैं यहाँ पर बना होगा, कितना परसेंट, लगभग फिफ्टी परसेंट बन गया ना, फिफ्टी परसेंट पैसा बन गया कितने महीनों के अंदर, ढाई तीन महीने होल्ड करें, ढाई तीन महीने में आपको फिफ्टी परसेंट का रिटर्न इस स्टॉक ने बना करके दे दिया। और ये पूरा जो होल्डिंग कराई है MACD ने कराया। ठीक इस, इसके पीछे देखिए एक ट्रेड और बना हुआ है ये वाला, और इसमें देखिए MACD ने यहाँ भी बढ़िया पैसा बना करके दिया। तो इस तरीके से दोस्तों हम MACD की फास्ट trading ट्रिक का यूज कर सकते हैं। जब ये लगातार ये डार्क कलर में आप देख रहे हैं ना MACD की लाइनें लगातार ऊपर बिल्डिंग बनते हुए दिखाई दे रही है, इस समय जो स्टॉक होता है ना वो होता है तेजी में। कई बार वो इतनी तेजी में होता है कि वो भागते ही चले जाता है। कई बार स्टॉक डबल हो जाते हैं, फिफ्टी सिक्सटी परसेंट के तो एग्जाम्पल हमने देख लिए, लेकिन कुछ स्टॉक ऐसे भी है जो डबल हो जाते हैं। मैं ज़्यादा वीडियो को लंबा नहीं करना चाहता, नहीं तो मैं बहुत सारे एग्जाम्पल्स आपको दिखा सकता हूँ। अब आप एक आप एक होमवर्क करिए घर पे जा करके, ऐसे स्टॉक देखिए, उससे आपको पता लगेगा कितना आपको रिटर्न मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन एक प्रॉब्लम भी है, सभी चीज़ें देखिए इतनी सिंपल नहीं होती है, कभी कभार प्रॉब्लम आएगी। कभी कभार MACD में क्या इशू आएगा, जब मार्केट साइडवेज होगा तो ये कभी आपको कहेगा जी यहाँ पर खरीद लो, फिर सडनली देखिए रेड रेड हिस्टोग्राम बन जाएगा, जैसे यहाँ ग्रीन बना फिर यहाँ रेड बन जाएगा, फिर आपको एग्जिट करना पड़ेगा। तो बार बार आपको इस तरीके के इश्यूज आएंगे। ऐसा नहीं है कि आपको हर बार लगातार ही हिस्टोग्राम बनते हुए दिखाई देंगे। कुछ स्टॉक रुलाते हुए आपको दिखाई देंगे कि कभी ग्रीन बनेगा, कभी रेड, कभी ग्रीन, कभी फेड बनेगा, कभी रेड बनेगा। और कई बार ऐसे ट्रेड्स मिलेंगे जी किसी में पाँच परसेंट का लॉस जा रहा है, किसी में दस परसेंट का जा रहा है, पाँच परसेंट का जा रहा है, दस परसेंट का जा रहा है। बहुत बार आपको ऐसा होगा, लेकिन आपको वेट करना पड़ेगा अपने एक बड़े जैकपॉट के लिए, क्योंकि जब वो बड़ा जैकपॉट आएगा ना तो वो आपके सारे लॉस को कवर करते हुए जाएगा। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले प्रैक्टिस करनी है और प्रैक्टिस करके ये चेक करना है। आ, कोई भी एक स्टॉक ले लीजिए, जो आपको पसंद हो चार पांच स्टॉक लेकर के वन वीक का टाइम फ्रेम लगा करके एक साल का दो साल का एक बार कॉपी में देखिए कि भाई यहाँ हिस्टोग्राम बना था, यहाँ इतना पैसा बना, यहाँ इतना गया, यहाँ इतना बना, यहाँ पर इतना गया। उससे आपको कॉन्फिडेंस आएगा, आपको पता लगेगा कि हिस्ट्री के अंदर स्टॉक ने कैसा परफॉर्मेंस परफॉर्मेंस दी है MACD के ऊपर। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये MACD के फास्ट trading वाली ट्रिक आपको समझ में आ गई है। अभी देखिए ये जो ट्रिक है ये ऐसा नहीं है कि प्रॉपरली आप इसका यूज़ करके आप मार्केट में पैसा बनाने लग जाओ, आप इसको अपनी स्ट्रेटजी के साथ भी ऐड ऑन कर सकते हो। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपकी कोई स्ट्रेटेजी है जो आप छोटे टाइम फ्रेम पे यूज़ करते हो और उसमें आपको कोई बुलिश सिग्नल मिल रहा है, तो आप एक काम कर लेना कि वन वीक वाला वन वन वीक के टाइम फ्रेम पे हिस्टोग्राम लगा करके देख लेना, MACD लगा के देख लेना क्या मार्केट बुलिश है या बेरिश है। तो उस छोटे टाइम फ्रेम में जो आपको बुलिश सिग्नल मिला है ना, उसकी एक्यूरेसी आपको बढ़ जाएगी। क्योंकि हमने देखा भी दो तीन महीने तक मार्केट बहुत तेज़ी में दिखता है जब ये हिस्टोग्राम बन रहे होते हैं वन वीक के टाइम फ्रेम में, तो वहाँ पर छोटे टाइम फ्रेम के अंदर जो बुलिश सिग्नल मिलेगा ना वो हाई एक्यूरेसी वाले मिलेंगे आपको, मतलब मार्केट के नीचे आने की प्रोबेबिलिटी थोड़ी सी कम रहेगी ऐसी कंडीशंस में। तो ये वहाँ भी आपके काम आ सकता है। तो इसको आप एड ऑन कर सकते हैं अपनी स्ट्रेटेजी के साथ, अपने स्ट्रेटेजी के साथ एड ऑन करेंगे, एक्स्ट्रा कंफर्मेशन आपको मिल जाएगी। बाकी अपना एक बार बैक टेस्ट करके देखिए, आपको और ज़्यादा कंफर्मेशन मिलेगी कि चीज़ें कैसे काम कर रही है। तो ये था दोस्तों MACD की ट्रिक के बारे में। और हमेशा ध्यान रखिए, देखिए मार्केट के अंदर कभी भी नुकसान हो सकता है, कभी भी बहुत ज़्यादा पैसा मार्केट में ना लगाए। शुरुआत में सिर्फ वर्चुअल ट्रेड करे, पेपर ट्रेड करे, जब चीज़ें समझ में आ जाए तभी लाइव पैसा लगाए। और पैसा शुरुआत में बहुत थोड़ा लगाना चाहिए सिर्फ एक्सपेरिमेंट के लिए, वो पैसा चाहे ज़ीरो हो जाए लेकिन एक एक्सपेरिमेंट के लिए लगाना चाहिए ताकि आप चीज़ें सीख सको। फिर उसके बाद जब चीज़ें आपको समझ में आ जाए, जब आपको लगे कि हाँ ठीक है कंफर्टेबल जोन में आ गए हैं, उसके बाद फिर आप अपने हिसाब से अपने पैसे को मैनेज कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों आज की वीडियो में। वीडियो वाइंड अप करने से पहले एक इंपॉर्टेंट अपडेट आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। दोस्तों हमने लॉन्च करा है इंट्राडे trading का एक कोर्स, जिसमें साइकोलॉजी की बात करी है, ऑप्शन स्कैल्पिंग आप कैसे कर सकते हैं, ऑप्शन सिस्टमेटिक trading कैसे कर सकते हैं, इक्विटी कैश के अंदर कैसे ट्रेड कर सकते हैं, किस तरीके से ब्रोकरेज आपको हार्म करता है, गवर्नमेंट के टैक्सेस हार्म करते हैं, कितनी रिटर्न की एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं, रिटर्न बढ़ाने के लिए हमें क्या करना चाहिए, कितना रिस्क है, कितना रिवॉर्ड है, इन सभी चीज़ों की दोस्तों बात करिए इस कोर्स के अंदर। और अगर आपको ये कोर्स चाहिए तो इसके लिए आपको पे करना है ज़ीरो रुपीज़, यानी कोई पैसा आपको नहीं पे करना है, छोटे छोटे आपको काम करने हैं। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है। वीडियो के बारे में आपका क्या ओपिनियन था कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, नहीं अच्छी लगे तो आप डिसलाइक कर सकते हैं। और एक गूगल फॉर्म हमने प्रोवाइड कराया है डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट बॉक्स में, उसको फिल करके भेज दीजिए ताकि हम वो कोर्स आपको प्रोवाइड करा सके। तो ये था दोस्तों आज की वीडियो में, जल्दी मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, God bless you, bye bye दोस्तों।